क्या से आचब लोग वेलकम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल मैं आपके लिए फिर्स एक पार लाया हूं NCRT हैं रिटर नोर्स को मिस्ट्री ग्लास पर स्टु स्टुरेंट्स के रिए इसमें हमारा चैप्टर नमबर 6 रहेगा जिसका नाम है एक्स्ट्रेक्शन ऑफ मेटल या जर्नल प्रिंसिपल ऑफ आइसोलेटेड एलिमेंट्स फर्स चैप्टर सेक्टर थर्ड चैप्टर फॉर्स चैप्टर एंड फिद्फ चैप्टर की वीडियो मैं बना चुका हूं आप उपर जाके आई बटल में लिका सकते हैं और उन वीडियो को देख सकते हैं अब आते हैं हम जर्नल प्रिंसिपल ऑफ इस चैप्टर है यह आपने 6,7,8,9,10 से पढ़ते हुए आयोंगे हमारे जो हमारा नेचर में क्या डिपेंड करते हैं 10 elements करते हैं oxygen,silicon and other elements जो आप इस चैप्टर में पढ़ेंगे इसमें पहरा टॉपिक आता है मिनरल्स पहली बाद मिनरल्स क्या होता है मिनरल्स वह चीज होती है जो हमें नेचर के द्वारा मिली जाती है नेचर के द्वारा मिलती है उसे हम मिनरल कहते हैं और इसके बाद आता है ओर्स ओर्स क्या होता है अर्थलिप इंप्यूर्टी जो हमें extraction of metal से प्रोवाइड की जाती है उसे हम ओर कोड़ते हैं all minerals are ore conceptual question बोह रहा हूं मैं important question है आपके लिए all minerals are ore but ore are not mineral कभी आपने देखा है किसी के same ore है नहीं जिंक और iron के ore बिल्कुल same होते हैं तभी हम कहते हैं all minerals are ore but ore are not mineral यह conceptual question बहुत वार कुछ अगया है और इसके बाद आता है हमारे gang gang होती है जो earthly impurity हम लेती है इंदा earth crust, earth crust से जो property लेते है उसे हम gang होते हैं यह आपने class 10th, 8th, 6th में भी बढ़ा ही होगा और इसके बाद आती है सबसे important चीज इस chapter में froth plantation, froth plantation क्या चीज होती है? froth plantation वो चीज होती है तो आर्टेटिक फॉर्म में कैसे जेंज होता है? उसी की बज़ेश होता है stamp मिल के द्वारा वो change के जाता है इसके बाद आता है gravity sharpation, बिल्कुल similar है इसकी तरह फिर chromatography, chromatography में use होता है aluminum and zinc is coined as a chromatography फिर आएगा हमारा zone refining, zone refining में क्या होता है? magnesium होता है बस बाकि जो detail मैंने आपको बताई वो आपको description box में मिल जाएगी जड़ी से description box में जाए और उस PDF को download करें और उस link को उन भच्चों को share करें जो coaching effort नहीं कर सकते आपको इस chapter में किसी भी प्रकार कर doubt हो तो आप comment करके मुझे भेज सकते और मैं आपकी problem को solve कर सकता हूँ और last में मैं तो एक वार कहता ही हूँ कि हमारी चैनल को like, share, comment और subscribe करना ना भूले और घंटी बजाना ना भूले ओके चैनल को subscribe कर लो मिलते हैं अगली वीडियो में